नमस्कार एवरीवन, आप सभी का स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल decodestudy पर। हम लोग बात करेंगे UP LEKHPAL पेपर 2021 के लिए टॉप के 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को करेंगे डिस्कस। यहां पर अभी मैं चार क्लास आपको पहले ही दे चुका हूं और ये आज आपकी पांचवी क्लास है, आपका पांचवा मॉक टेस्ट है। इसके अलावा टॉप के 500 प्लस क्वेश्चंस का जो ग्रामीण परिवेश का पूरा टॉपिक है वो सीरीज आपकी अलग से चल रही है, उसको भी ज्वाइन करते रहना है, उसको भी यहाँ पर आपको लगातार करते रहना है। इसके अलावा कर लीजिएगा यहाँ पर आप decodestudy को सब्सक्राइब, जिससे कि आपके पास हर एक क्लास का नोटिफिकेशन जाता रहे। और लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, लाइक और शेयर जरूर करिएगा दबा के, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में एकमात्र तेल रिफाइनरी कहां पर स्थित है? Allahabad, Mathura, Agra, Kanpur. Answer B आपका रहेगा मथुरा। प्रारंभिक लेखों की वह कौन सी पुस्तक है जिसमें समस्त लेन देन तिथिवार लेखे किए जाते हैं? Answer journal. निम्नलिखित में से किसे प्रोत्साहन देने के उद्देश्य से वर्ष उन्नीस सौ पंचानबे में मिड डे मील योजना चलाई गई? प्राथमिक शिक्षा का सार्वभौमिकरण करना, ऑप्शन बी। आगे बात करेंगे, किसान क्रेडिट कार्ड योजना किस वर्ष लागू किया गया? उन्नीस सौ पंचानवे छियानवे। उत्तर प्रदेश में लघु मध्यम उपक्रमों को किसके द्वारा दीर्घकालीन ऋण उपलब्ध कराया जाता है? काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन, आंसर रहेगा सी, यानी कि उत्तर प्रदेश वित्तीय निगम। तो यहां पर आपको इस बात को ध्यान में रखना है कि नए लघु एवं मध्यम उद्योगों की स्थापना वर्तमान इकाइयों के विकास के लिए मध्यम दीर्घकालीन ऋण देने के लिए उत्तर प्रदेश वित्तीय निगम की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ चौवन में कानपुर में किया गया। भारत में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय स्थापित किया गया, पहला कृषि विश्वविद्यालय। आंसर है सी, यानी कि पंतनगर। तो भारत के प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना उन्नीस सौ चौसठ पंतनगर में हुआ था, जिस टाइम पर आपका उत्तराखंड और यूपी एक ही था। बाद में यहां पर उत्तराखंड आपका अलग चला गया। आगे बात करेंगे, उत्तर प्रदेश में अवनालिका अपरदन से सर्वाधिक प्रभावित जिला कौन सा है? आंसर आपका रहेगा सी, यानी कि इटावा।
उत्तर प्रदेश में कपास की बुआई किस महीने में होता है? कौन से माह में कपास की बुआई की जाती है? काफी एक महत्वपूर्ण प्रश्न आपके एग्जाम के लिए। जून जुलाई में यहाँ पर कपास का बुआई होता है। इस बात को यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि उत्तर प्रदेश में गंगा यमुना दोआब रुहेलखंड बुंदेलखंड क्षेत्रों में सिंचाई के सहारे कपास की खेती की जाती है और यहाँ छोटे रेशम अधिक लंबे रेशम की कम कपास यहाँ पर होती है। कपास की बुआई जून जुलाई में होता है और अक्टूबर नवंबर तक इसकी चुनाई यहाँ पर कर लिया जाता है। इस बात को आपको ध्यान में रखना है। राज्य में उद्यान एवं प्रसंस्करण विभाग की स्थापना कब किया गया? आंसर रहेगा बी, यानी कि वर्ष 1974 में किया गया। उत्तर प्रदेश में कौन सा जिला अमरूद के लिए प्रसिद्ध है? अमरूद की हम लोग बात करेंगे तो यहाँ पर आपका इलाहाबाद अमरूद के लिए काफी ज्यादा आपका प्रसिद्ध रहेगा, ऑप्शन नंबर बी। कौन सी फसल मृदा को नाइट्रोजन से भरपूर कर ले कर देती है? तो कौन सी फसल मृदा को नाइट्रोजन से भरपूर कर देती है? दलहनी फसलें नाइट्रोजन स्थिरीकरण के द्वारा मृदा को नाइट्रोजन से भरपूर कर देती हैं। ऑप्शन की बात करेंगे यहाँ पर, इन सभी ऑप्शन के आधार पर आंसर इसका क्या रहेगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपको हो जाएगा मटर। 88 पर आएंगे, भूमि की उर्वरता बढ़ाने के लिए कौन सी फसल उगाई जाती है? यानी कि उड़द को उगाते हैं। ऑप्शन आपका सी रहेगा। ये भी काफी एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और कई सारे पेपर में ये बार बार पूछा गया है। आगे बात करेंगे, प्रदेश में मृदा के स्वास्थ्य के लिए किस उर्वरक का प्रयोग किया जाता है? आंसर ए जिंक सल्फेट का प्रयोग करते हैं। किसका? Zinc sulphate. तो उत्तर प्रदेश में खेती योग्य भूमि के मृदा को सुदृढ़ बनाए रखने हेतु जिंक सल्फेट को यहाँ पर अनुदानित दर पर उपलब्ध करा रही सरकार। ठीक है, तो आंसर आएगा जिंक सल्फेट। उत्तर प्रदेश के कृषि उत्पादन मंडी अधिनियम कब लाया गया? यूपी में कब लाया गया? चार आंसर यहां पर आपके सामने दिया गया है। उत्तर प्रदेश में कृषि उत्पादन मंडी समितियों के सुनियोजित विकास और कृषि बाजारों में प्रचलित कुरीतियों पर नियंत्रण के उद्देश्य से कृषि उत्पादन मंडी अधिनियम उन्नीस सौ चौसठ, आंसर है बी, यानी कि वर्ष उन्नीस सौ चौसठ आपको यहां पर ध्यान में रखना है, काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन। ब्रिटिश शासनकाल में कृषि विभाग की स्थापना कब किया गया? अगर हम ब्रिटिश काल की बात करेंगे तब कब किया गया? तो 1875। हाल ही में कौन मनरेगा के तहत सबसे ज्यादा रोजगार देने वाला राज्य बना है? मनरेगा के तहत उत्तर प्रदेश। आगे बात करेंगे, गंटरी जरीब के द्वारा किया गया भूमापन क्या कहलाता है, उसको क्या कहते हैं? तो कैडेस्ट्रल इसको कहते हैं, ऑप्शन बी।
राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल कार्यक्रम कब से प्रारंभ किया गया था, यानी कि इसका शुरुआत कब से होता है? तो 1974 और 75 से इसका शुरुआत होता है। इस बात को यहाँ पर आपको अच्छे से ध्यान में रखना है। पेपर में कई कई बार ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है, तो काफी एक आपका ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर आपका बन जाएगा। यानी कि उत्तर प्रदेश में ग्रामीण पेयजल आपूर्ति संबंधित कार्यक्रम न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम के अंतर्गत वर्ष 1974-75 से चलाया जा रहा है। वर्ष 2002-3 में राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल कार्यक्रम का विलय प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना में कर दिए जाने के फलस्वरूप न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम का अस्तित्व समाप्त हो गया और वित्तीय वर्ष 2005-6 में इस योजना को ग्रामीण जलापूर्ति एवं जलापूर्ति एवं जलोत्सारण नाम यहाँ पर इसको दिया गया, यानी कि नया नाम इसको यहाँ पर दे दिया गया। तालाब निर्माण हेतु बैंक कितने रुपए प्रति हेक्टेयर ऋण देता है? तो अगर यहां पर हम बात करेंगे तो आप करेंगे पिछहत्तर हजार रुपए। आगे बढ़ेंगे, भूमापन में जरीब लाइन के आरंभ और समाप्त होने के स्थान को क्या कहते हैं, वो क्या कहलाता है? उसको बोलते हैं मुकाम। किस राज्य की सरकार ने हाल ही में बाल मजदूरों को शिक्षित करने हेतु बाल श्रमिक विद्या योजना शुरू किया है? सरकार कौन सी है? योगी आदित्यनाथ की सरकार, उत्तर प्रदेश। भूमापन के दौरान एक जरीब की लंबाई पूरी हो जाने की अस्थायी निशानी के रूप में जिस यंत्र का प्रयोग किया जाता है वो कहलाता क्या है, उसको कहते क्या है? उसे बोलते हैं सुआ यंत्र। 99 पर आते हैं, राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल कार्यक्रम का नाम कब चेंज किया गया? तो वर्ष 2002-3 में राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल कार्यक्रम का विलय प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना में कर दिया गया और जिसके फलस्वरूप न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम का अस्तित्व समाप्त हो गया और वित्तीय वर्ष दो हज़ार चार, दो हज़ार पाँच और छह में, पाँच और छह में इसका यहाँ पर नाम बदल दिया गया, ऑप्शन सी पाँच छह। आगे बात करेंगे, किस राज्य की सरकार ने हाल ही में कौशल शतरंग शतरंग योजना शुरू किया है? तो आपका रहेगा उत्तर प्रदेश की सरकार। इस बात को आपको ध्यान में रखना है। तो मित्रों यहाँ पर आपके टॉप के 25 क्वेश्चन मैंने आपको करा दिए हैं, सारे पेपर के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इसी तरह के क्वेश्चन आपके पेपर में आएंगे। तो यहाँ पर आप लोग ज्यादा से ज्यादा लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, जिससे कि आपके पास हर एक क्लास का नोटिफिकेशन लगातार कंटिन्यू आपके पास जाता रहे। तो सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you, thank you, धन्यवाद सभी को।